नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आप सभी का नेहा की पाक्षाला में और आज मैं आपके साथ शेर कर रही हूँ काले चने की पुलाओ की बहुत ही टेस्टी और हेल्दी डेसेपी तो चलिए हमी टेस्टी और हेल्दी पुलाओ बनाना स्टार्ट करते हैं सबसे पहले हम चनों को बॉयल करेंगे तो यहाँ पर मैंने तीन कप काले चने लिये हैं इनको हम कुकर में डाल देंगे चनों को मैंने रात भर के लिए भिगो दिया था और अब ये अच्छे से पूल चुके हैं साथ ही में हम इसमें डालेंगे एक कफ पानी और एक पीस्पून नमक, मिक्स कर देंगे अच्छे से, अब कुकर का ठक्कर लगाएंगे और गैस को ओन करके हाई फ्लेम पे रखेंगे, और कुकर में 6-7 सीटिया लगाएंगे हाई फ्लेम पर, कुकर में 7 सीटिया आ चुकी है तो अभी हम गैस को एकदम लो फ्लेम पे कर देंगे और 10 मिनिट के लिए चनों को लो फ्लेम पर और पका लेंगे, दस मिनिट के लिए हमने चनों को लो फ्लेम पर भी पका लिया है तो अभी हम गैस को आफ कर देंगे और कोकर को तन्डा होने देंगे आप तेल का भी इस्तमाल कर सकते हैं अभी हम गैस को ओन करके मीडियम फ्लेम पे रखेंगे और घी को गरम कर लेते हैं तो घी जो है वो गरम हो चुका है तो गैस को मीडियम लो कर देंगे जिससे कि जो भी हम मसाले इसमें डालेंगे वो जलेंगे नहीं तो ये मैंने लिये है कुछ खड़े गरम मसाले, जिसमें कि मैंने लिया है दो छोटे साइस के तेज़ पत्ते, तीन छोटी छोटी डाल चीनी की स्टिक्स ली है, तीन हरी इनाईची, दो बड़ी इनाईची, आज से दस काली मिर्च के डाने, और चार से पाच लाउंग ली है साथी में डालेंगे दो सूखी लाल मिर्च, अभी सारे मसालों को एक से दो सकेंड के लिए खीमे फ्राई कर लेते हैं अब डालेंगे इसमें एक चोथाई टी स्पून हूंड, वन एंज हाफ टी स्पून जीरा, एक टेबल स्पून जिंजर चिली पेस्ट अब निक्स करेंगे इसको और एक से दो सेकेंड के लिए पका लेंगे जिससे की अध्रक और मिर्च का जो कच्चा पन है वह खतम हो जाएगा ये मैंने तीन मीडियम साइज के प्यास को लंबा लंबा काट कर लिया है, इनको डाल देंगे गैस को मीडियम फ्लेम पे करेंगे और प्यास को थोड़ा सा गोल्डिन ब्राउन होने तक पका लेंगे अगर आप प्यास नहीं खाते हैं तो आप प्यास को अवाइड भी कर सकते हैं प्याज जो है वो हल्के golden brown हो गए हैं इससे जादा हमें इनको नहीं पकाना है तो अभी डालेंगे इसमें हम एक टी स्पून हल्दी पाउडर एक कप बारी कटा हुआ टमाटर डाल देंगे वन एंज हाँ ती स्पून नमक डाल देंगे नमक आप अपने स्वात के अनुसार ही डालें अच्छे से मिक्स करेंगे टमाटरों को और कवर करके मीडियम फ्लेम पर टमाटरों को अच्छे से पका लेना है तो अभी देखिए जो टमाटर हैं वो अच्छे से पक चुके हैं तो जो चने हमने बॉइल किये थे ना वो अभी इसमें डाल देंगे चनों को मसाले के साथ में अच्छे से मिक्स कर लेंगे वापस से कवर कर देंगे गैस को मीजियुम फ्लेम पर रखना है और चनों को मसाले के साथ में थोड़ा पका लेंगे जिससे कि सारे मसालों का बड़ीया सा फ्लेवर चनों में आ जाएगा और जो थोड़ा पानी है न चनों का वह भी पूरा खतम हो जाएगा पाच मिनिट के लिए हमने चनो को मसाले के साथ में पका लिया है तो अभी एक बार हम इसको चेक करेंगे तो अभी आप देख सकते हैं कि जो चनो का पानी था वो पूरा खतम हो गया है और बहुत ही बढ़िया मसालों का फ्लेवर चनों में आ गया है तो अभी हम डैस को एकदम लो ख्लेम पे करेंगे और अब इसमें जाएगा ये पका हुआ चावल यहाँ पर मैंने दो कब बासमती चावल को अच्छे से धो करके स्टीम राइस प्रपेर करके रखा हुआ था वही मैं इसमें इस्तमाल कर रही हूँ आप लेफ्टोवर राइस से भी इस पुलाओ को बना सकते हैं तो चावलों को अभी हम हलके हाथ से मिक्स करेंगे क्योंकि जो चावल है वो पका हुआ है अगर हम जल्दी-जल्दी मिक्स करेंगे तो चावल तूट जाएगा और यह जो पुलाओ हम बना रहे हैं यह ठाने में बहुत ही बढ़िया लगता है हेल्दी भी है और बहुत ही यूनिक सी रेसिपी है यह पुलाओ की तो उमीद है कि आपको यह रेसिपी ज़रूर पसंद आएगी तो जो राइस है वो अच्छे से मिक्स हो गया है तो अभी हम इसको कवर कर देते हैं और पांच मिनिट के लिए एकदम लोग फ्लेम पे इसको पका लेंगे जिससे की चावलों में भी बहुत यह बढ़ियाजा फ्लेवर आ जाएगा मसालों का तो पांच मिनिट बाद धक्कन हटाएंगे बारी कटाओ वहारा धन्या डालेंगे और हलके हाथ से एक बार दुबारा से मिक्स कर लेंगे तो अब यह हमारा काले चने का जो पुलाओ है वो बिल्कुल वेडी है तो अभी हम गैस को ओफ कर देते हैं और गर्मा-गरम पुलाओ को एक सर्विंग बोल में निकाल लेते हैं आप इस पुलाओ को सिंपल दही और सलाथ के साथ सर्व करें बहुत ही बढ़िया लगता है कने में और और पस्टक ज demand a new यह तो अगर आप को यह पसंद आये हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें और अगर आप मेरी चैनल कर हैं आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्स्क्राइब नहीं किया है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें जल्दी मिलेंगे एक नई रेसिपी के साथ में तब तक के लिए बाई बाई टेक कियर एव नाइस डेए